टॉप सेक्स पाकिस्तानी ड्रामाज जो ज्यादा पॉपिलर थो नहीं हुवे मगर ये टीवी शो बहुत अच्छे चले थे नमबर वान, हमसफर हमसफर एक अत्यदिक प्रशंसित नातक है जो 2011 में शूरू हुआ इसने फवात खान और माहिरा खान मुख्य भूमिका में है कहानी दो व्यक्तियों खिरद और अशकी यात्रा के इर्द गिर्द भूमती है जिन्हें शादी के लिए मजबूर किया जाता है और अंतता है एक गहरा बंधन विक्सित हो जाता है नाटक प्रेंग परिवार और सामाजिक दबाव के विशयों की परताल करता है नमबर तू जिन्दगी गुलजार है जिन्दगी गुलजार है 2012-2013 की ड्रामा सीरीज है जिसमें सनम सईट और फवात खान ने अभिने किया है यह अलग-अलग सामाजिक आर्थिक प्रिष्ट भूमी के दो व्यक्तियों कशिफ और जारून की कहानी है नाटक उनके विप्रीट व्यक्तित्व और वर्ग घेथ, लिंग भूमिका और व्यक्तिगत महत्वाकान शाओं जैसे विशेयों से निपरते हुए आत्मत खोच की उनकी यात्रा पर प्रकाश डालता है नमबर त्री, दास्तान दास्तान, एक पीरिय प्रामा है जो 2010 में शोरू हुआ थापवाद खान और सनम बलूच अभिनीत, यह 1947 में भारत के विभाजन की प्रिष्ट भूमी बराधारित है कहानी बानो और हसन के इर्ध गिर्ध भूमती है, जिनका जीवन उस दौरान राजनीते कोथल पोथल से काफी प्रभावित होता है नाटक बलिदान प्लची लिपन और विभाजन के परिणामों के विशेयों की परताल करता है मेरी जात दर्रा ए बेनिशा यह बाल दुर्गवहार के समवेधन शील मुद्दे को संबोधित करती है कहानी बाल चूशन से बची मीरा और उसकी गुरू बनी प्रसित गाईका सज्जो के संधर्षों के इस गिर्ध भूलती है उदारी का उदेश बाल संरक्षन और प्रचलित सास्प्रितेक मांदंदो को चुनोती देने के बारे में जागरूपता बढ़ाना है नमबर सिक्स मेरे पास तुम हो मेरे पास तुम हो एक व्यापक रूप से लोप्वेध ड्रामा सीरीज है जो 2019 में शोरू हुई हुमायून साइद, अयादा खान और अधनान सिद्धी की अभिनीत यह दानिश और महविश की कहानी है एक जोड़े का जीवन तब बदल जाता है जब महविश धनकी और आकर्शित होता है और भोतिकवादी इच्छाएं नाटक प्यार, विश्वास धात और किसी की पसंद के परिनामों की परताल करता है इन नाटकों ने अपनी आकर्शक कहानी, सशक्त प्रदर्शन और पाकिस्तानी समाज में प्रचलित सामाज एक मुद्दो को संबोधित करने की क्षमता के लिए महत्वकूम प्रशंसा अर्जित की है